तो इस चप्टर की शुरुआत वहीं से होती है जहां पर खात्म हुई थी। वांगबु गुनेक डेडली सॉल कलेक्टर के सर को काटते ही पूरे वारियर हॉल में हरकंप मच गया होता है और सभी वारियर आपस में भिनविनाना सुरू कर दिया होता है। हुए वांगबु गुनेक काफी ही गुसे में बोल रहा होता है योंबायक भी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उस नाम को लेने की तुम्हारे उस बेकार से गंधे महुष से जबकि इधर डेडली सॉल कलेक्टर के सर कट जाने के बावजूद भी वह बोल रहा होता है। औफ वार निर्दोस है यह सब मास्टर हुआंगु का रचागया साजिस है दूसरी तरफ स्वाडिसेंट इस नजारे को देख बोल रहा होता है वागु तुमने ये क्या कर दिया जबकि डैन बस ये सब देखता हुआ जा रहा होता है वहीं इधर स्वाडि टैरेंट सोच रहा होता है डेडिली सोल कलेक्टर हुआंगु का दाहिना हाथ हुआ करता था पर फिर भी उसने बिना किसी हैजिटेशन को उसे मार दिया आखिरकार यह बंदा है क्या यह सच में हुआंगु फैमली का मेंबर है सेम टैम पर सारे वारियर डेडिली सोल कलेक्टर को इस तरह मरता वाद एक आपसमें बात करते हुए बोल रहे होते हैं किया मास्टर हुआंगू ने बस ऐसे ही जनरल मेनेजर हुम को मार दिया पर क्या तुमने उसके आख्री सब्द सुना था वह भोल रहा था कि यह सब मास्टर हुआंगू का रचागया साजिस है तो फिर क्या इसी कारण से मास्टर हुआंगू ने उसे चुप कराने के लिए मार दिया वहीं हिउन्डू बोल रहा होता है मास्टर हुआंगू मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि तुम पावर्फुल गुरूप्स के ग्रेंड असेंबली में किसी को इस तरह मार सकते हो वास्तब में तुम छुप गुनैक से सवाल पूछते हुए कहते हैं मास्टर हुआंगू प्लीज जवाब दीजिए क्या जनरल मनीजर ने जो बोला वह क्या सच है आखिर वह कौन सी चीज है जिसके चलते उसका मुह बंद करने के लिए आपने उसे मार डाला उन सभी लोगों की इस तरह की बातों को स अपने मन में सोचता है दिकार है मैंने बिना रियलाजेशन के ये सब कर दिया उसके बस अनेक्सपेक्टेड इस्टिटमेंट के कारान लेकिन आखिरकार उसने अचानक ही हुआंगबू मुयक का नाम क्यों लिया उसी से मैं डैन उसे टेली फैती के जरिये बोलता है क्या ब बड़ा और सबसे अच्छा और्गेनाजेशन कहा जाता है वह इस बार प्रोब्लम की अच्छी तरह से सामाधान करेगा पर तुमने तो मुझ पर काफी बेतुकी और बलत आरोपों को लगा कर मुझे मारने की कोशिस की यदि मैं पहले से इसके लिए तयार नहीं होता तो मै खुद को आजाद करते हुए उस बंदे से बोलता है अच्छा क्या बात है इन सारी चीजों को होने के बावजूद भी तुम्हारे मास्टर ने अभी अभी मेरा सर काटने का फाइसला सुनाया है क्योंकि एक बार्बेरियन रिमोट एरिया से आकर यहां पर में लाइन में ए अगर तुम सच में निर्दोस हो तो हमें साबित करो कि यह सब बस एक मनगर्ण साजिस थी जो सुन डैनूस से बोलता है यह बात है जब तुम्हें मेरा सर काटना था तब तुम लोगों को कोई भी प्रूब की जरूरत नहीं थी पर अब जब सारी चीजे सामने आ चुकी है तो तुम लोग मुझसे सबूत मांग रहे हो यह तो काफी ही जएदा इंटरेस्टिंग है पारखायर अगर तुम लोग ऐसा ही चाहते हो तो चलो इन सब पर एक एक करके बात करते हैं चलो सबसे पहले मियोंग फैमली के बारे में बात कर लेते हैं मियोंग फैमली नौर्थ रिज गेब में गुलाम बनाकर रखा है तो मैं उसे बचाने के लिए गया और म्योंक फेमली ने मुझे रोकने की कोशिस की जिसके की दोरान म्योंक कौंग शूंग और म्योंक डॉंक चूंग के साथ मेरी लराई हुई जिसमें की विए दोनों मारे गए परीम सबको देखने बोला मातर एक परसन था जिसने के अपने बयान को देने से मना कर दिया है इतना बोलती हुए वह चुल मुरीन की ओर देखता है जिसने की पहले बोला था आप लोग चिंता मत कीजिए मैं इस सचाई को एक दिन जरूर बाहर लाऊंगा वहीं डैन की बातों को सुन यह बंदा क काफी जोरों से चिलाते हुए बोलता है तुमने कहानी तो बरी अच्छी बनाई पर इन सब को सावित करने के लिए तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है इसके अलाबा तुम चुल मुरीन और लैन लिग पर भी सवाल उठा रहे हो क्या तुम्हें पता भी है इस तरह के कर दिया तुम्हारे अपराध काफी ही बरे बरे हैं आखिर तुम इसे कैसे एक्स्प्लेन करोगे जिसके रिपले में डैन उसे बताते हुए कहता है अड़े नयमगंग फैमली इसके बारे में तो बात ही मत करो क्योंकि नयमगंग फैमली की घटना इसलिए हुई थी क्योंक ये सारी चीजे बाहर आ गई तो सबी चीजे मास्टर ड्योंग पर ठोप दी गई और उसे मार दिया गया अगर इन सब के बावजूत भी तुम मुझे दोस्त देना चाहती हो तो सबसे पहले तुम्हें इस पर भी सवाल उठाना परेगा जो सुन यह बंदा बोलता है तुम पर जुन हुए आते हुए उन सभी से बोलता है मास्टर ड्यान की बात वह जूट नहीं है मैं चोल मा सुरक्षा ब्योरों का डिप्टी चीफ हूँ इसके अलबा मैं एकलोता सर्भाइवर हूँ मास्टर हुआंगबू के डिटेनमेंट से हम सभी को फाइब ड्रेगन लीग कि अंडरग्रांड प्रिजन में रखा गया था पर मेरे अलबा कोई भी प्रिजन चीफ साच्यान के टॉर्चर को नहीं से पाया और सारे लोग मारे गए मैं अपनी जिन्गी की कसम खाकर कहता हूँ मास्टर डैन के द्वारा कहे गए हरे एक सब्द वह सच है उसकी इस तरह की बातों को सुन सभी वारियर आपस में बात करते हुए बोलते हैं तो क्या वहर यूमर सच थी जो कि पब्लिक में फैली हुई है क्या सच में मास्टर डियोंग म्यू हो को बेभालतू में मारा गया वे सारे लोग इसी तरह बात करी रहे होते हैं तभी ह्योंडो चिलाते मास्टर वांगो प्लीज जवाब दीजिए या यह सारी चीजे बस आपकी प्लानिंग थी और जब वांगो कुछ भी नहीं बोलता है तो डैन उससे कहता है जवाब देने के लिए तुम्हें परिसान होने की कोई अवस सकता नहीं है क्योंकि मुझे पता है तुमने इसके ल लोग कफी जैदा चौंके होते हैं और कहते हैं यह कितना भयानक लास है क्या मास्टर वांगो ने इसके साथ कुछ किया है वहीं वांगो बस उसे देखे जा रहा होता है लेकिन डियान आगे बताते हुए कहता है इस आदमी को दस हजार साल पुरारा वोल्ड ऐरन से घीडे रूम में रखा गया था इस क्यलाबा उसके हाथों और पैरों को काट कर उसे जंजीरों से भेद दिया गया था सातिया आप लोग जैसे की देख सकते हो उसके आखे तक को बहर निकाल ली गई है और उसके शरीर से उसकी चमरी तक को उधार लिया गया है पर इस आदमी ने जो आखरी सब्द बोला था वह था मुएक जले तो मुझे इस चीज को लेकर कुछ भी समझ नहीं आया क्योंकि मुझे पता नहीं था कि आखिर मुएक किसका नाम है लेकिन जब इस आदमी ने अपने मरते समय में आगे बताया कि उसका नाम हुआंगो गुनैक है तो तब होना थोरा सा मुझकिर है लेकिन और ही दिर मुझे उन लोगों में से एक कियाद आई जिसने कि मुझे मारने की कोशिस की थी उसका नाम हिम गायू था जो कि एस्टिल ब्रांडिंग इम फैमिली से थी जो कि फाइब ड्रैगन लिक के अंदर आती है उन लोगों के पास एक इसी टक्निक थी जिससे कि किसी का भी चेहरा लेना उन लोगों के लिए कोई भी बड़ी बात नहीं होती है उसी टक्निक के जर्य हुमांगो मुयां अपने चेहरे को बदल कर इतने सालों से फाइब ड्रैगन लिक के हेड के रूप में छुपा रहा बयान की इस तरह की बात का चेहरा कैसे ले सकता है लगता है कि किंग ओफ वार तुम पागल हो चुके हो इसलिए इस तरह की बखवास नॉनसेंस को कर रहे हो जो सुन वहां पर एक ओल मैं आते हुए कहता है मैं इसे सावित कर सकता हूँ यह लास वांगो गुनैक की ही है बहले ही इतने सालों में लो वही यह ओनर टीचर भी उसे पहचान लेता है और अपने मन में कहता है यह वह परसन है जो कि जब जवान था तो उसे एक जीनियस कहा जाता था और इसे वांगो गुनैक के द्वारा फेवर मिला था पर मैंने तो सुना था कि यह साथ साल पहले ही दिसापेर हो गया था वो यह सब सोची रहा होता है तभी वह ओल्ड मैन दुबारा चिलाते हुए बोलता है मैं यह साबित कर सकता हूँ कि सिंघासन पर बैठा हुआ परसन हुआंगो मुयक है यो कि मैं उसी जगह पर था जब उसने मास्टर हुआंगो पर छुपकर अटैक किया था और यही कारण थ कि उसने मेरे मार्सल स्केल को खत्म कर दिया और मुझे बंदी बना लिया अगर मास्टर डैन नहीं होता तो मैं कभी भी इस सचाई को सामने नहीं ला पाता और गुमनामी में ही किसी को पिना पता चले मर जाता उतने में ही वहाँ पर आईस बलोसम भी आते हुए बोलती है यहाँ पर एक और सबूत है जो कि साबित करता है कि यह बंदा वांग्बु गुनैक नहीं वांग्बु मुएक है अईस बलोसम को इस तरह सभी वारियरों के उपर से जाता हुआ देख उस लोग बोलते हैं भाइस की टांग अभी अभी यह क्या था वह इस्तो हो सभी के साम है और जब हमने आगे पता करने की कोशिस की तो हमें पता चलाखे साथ साल पहले लोटने वाला पर्चन वांग्बु गुनैक नहीं बलकि उसका छोटा भाई वांग्बु मुएक था और उसने यहां पर आकर अपने बरे भाई वांग्बु गुनैक का पोजीशन ले लिया उन दोनों के इस तरह सामने देख ओल्ड बैगर कहता है तुम लोग बिलकुल सही समय पर आई हो वही हांसु तो काफी ही ज़्यादा है सोहो को उहां पर देख जबकि सोहो ड्यान को देखता हुआ बोलती है और वियान काफी लंबा समय हो गया आपको देखे भी तो ड्यान उससे बोलता है तुम बिलकुल सही समय पर आई हो दूसरी तरफ आईस बलोसम ड्यान को देखता हुआ सोच रही होती है तो यही वह बंदा है जो कि मेरी फादर का डिसेवल है ड्यान सायू उससे समय सोहो आगे सभी को बताते हुए कहती है हमारे पास हमारे दोरा कहेगे कुछ explain करना ही होगा वही 9 central का head sorry cent भी बोल रहा होता है या उन लोगों ने जो बोला वो सच है या सच में आपने पूरे गांगों को इतने समाई से धोका दे रहे थे उन सभी की बातों को सुन फिस सेंट अपने मन में सोचता है मुझे पहले से पता था कुछ ना कुछ तो जरूर गलत है क्योंकि इस लेवल पर होने के बावजूद भी कोई क्यों ही खुद की एक्षा से अरन टेरेंट के हाथों बंधक बनेगा और जिल में जाने के लिए तैयार होगा अवी डियान उससे दुबारा टेली फैते के जरियों बोलता है मैं तुम्हें उस समय अपने हाथों से ना मारने के लिए पर अब मैं उस गलत फैसले को सुधारूंगा और तुम्हें यही पर मार डालूंगा इतना बोलते हुए वह काफी भयानक तरीके से अपने खतरनाक पावर का इस्तिमाल करते हुए द्यान पर अटेक कर देता है जिसके चलते हम देखते हैं वहा अगले चैप्टर के साथ